यह जो खुला नाला देख रहे हैं यह दर्भंगा नगर निगम छेतर के वार्ड नमर 11 में आयकर चौरहा से हसंचक जाने वाले रास्ते मारग में यह नाला पड़ता है सहर में आने जाने का यह मुख्य मारग माना जाता है लोगों का कहना है कि सरक से चौरह नाला हो गया है साथ ही आठ से दस फीट यह घरा नाला है बर्साध के समय में सरक और नाला में कोई फरक नहीं रहता है अगर इसमें बच्चा अथवा कोई आदमी अचानक गिरता है तो उसका बचना साइध ही मुश्किल लगता है लोगों की माने तो इस खुला नाला में अगर कोई हाथसा होता है तो इसकी सारी जबाब देही निगम प्रसासन की होगी साथ ही अस्थानिय जन प्रतिनीदिय को बिचाहिए कि इस पर ठोस कदम उठावे जिससे कि कोई हाथसा नहीं हो सके इस समस्या के समन्द में अस्थानिय पार्षद्रीता अदेवी ने भी निगम प्रसासन को ही जिमेदा ठाराया इन्होंने कहा कि सरक्ष्य चौरा नाला हो गया है 2019 से ही हमलागातार इसके लिए प्रयास कर रहे हैं लेकिन अभी तक कोई समस्या का समाधान नहीं होता दिख रहा है साथ ही अस्थाई समीती से यह पास भी हो गया है अब क्या कारण है कि अभी तक इस पर कार्ज पूरा नहीं हुआ है इस नाला में गिरने से अगर कोई घटना घशती हो तो इसकी सारी जवाब देही निगम प्रसाशन की होगी इन्होंने यह भी कहा कि यह सरक्षे चौरा नाला हो गया है निगम प्रसाशन को चाहिए कि इस पर जल्द से जल्द कारवाई करे अस्थानी लोगों ने क्या कहा आप सो यंग सुनें दर्भंगादर संसे मनोज जा निकल भी नहीं पाएगा और अगर कोई पा फीट शेए फीट का आदम्या यह पांच फीट की महिलए जा रही है व्याज्क है यह द्रै में निकल सकती है तो भी उनके ऐसे मर जाएंगी वह बाद में complications है नक में जा सकता है पानी कान में जा सकता है पानी आख में जा सकता है पानी और धातक भी बादी हो नहीं अभी आर्किल उसके आमंग ऊपय ना चाहिए अच्छा सब लेना चाहिए इस से सब Mm हो जाए इसको अगर आप साफ कर देंगे इसमें पानी बहुत कम जाएगा उसके ऊपर से क्या करेंगे आप कोई चद्रा या को इसको मतब आर सी सी से कवर कर देंगे थोड़ा फोलेंगे सिर्फ सफाई के लिए प्रावल्लम सॉल्व हो जाएगा प्लस इसका ट्राइफिक भी रोड वहां तक चली जाएगे उसको बढ़ा कर देता कि इंसान रात में या दिन में कभी गिरें नहीं या अगर पानी विपस दूल रहा है रोड पे चल रहा है या नाले में चल रहा है तो अभी फत्रय होतकता हुऊ तऱ् नाले में चाहिए कि उसको पानी और उप आप जो इसमें आये दिन एक्सिडेंट होत रहता है, आए दिन आदमी गीरते परते हैं, खुदाने घ्षासते हैं नगल निगम पर साथन इस बात पर ध्यान दे हैं जितना रोड के चुराए है, उससे जादा कहीं नाला के चुराए हो गया है और उससे कहीं अधिक यहां पर 12-13 फीट यहां पर गढधा है जो कभी भी पबलीक के साथ यहां पर कभी भी नुकसान बड़ा नुकसान सावित हो सकता है इसलिए हम नगर निकमपरशासन से मांग करता है यह नाला को नाला के उपर अभिलम यह धलया किया जाए उसको धका ज पूरा क्या वेदन है कि जैसे आएकर चोरहा से पोस्ट अपिस्तक का नाला जो बड़ी है उसमें कितना हुगटना हो सकता है इतना बड़ा लंबा चोड़ा नाला होगा कि रोड़ा लेकि नाला जो बड़ा जो बड़ा उसमें भी किसी समय में दुरहटना हो सकती है इसका जबाब देही कौन है अखिर वने तुन निगम न समझे निगम को मोग कितना बार लेक लिक करके दे चुके बोल चके बोड़ के बैठाक में बोले कि इसके उपर कोई करवाई नहीं रोड और एक नुछ हो जाए ता उसमें पता नहीं चलता है कि रोड कौन है नाला अलाकॉन है तो आदमी तो गीरेगा लोट गयोग कोन भॉतन पास आएगा निगम तो नहीं जाएगा तो जूतालाद कौन खाएगा पाटशत खाएगा इना इसका जल से जल सुनहाई जाए होना के लिए रॉतक है उनका कहना है कि नाला नहीं है ये मौत का नाला है कि विंध गलत बात तो नहीं है सही सुचना है इना उदर से जाते आते हैं देखते हैं इतना बड़ा लंबा चोड़ा पोटो भी है